प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वक्त का एक और बड़ा अपडेट। दोस्तों, इससे पहले हमने एक अपडेट आप लोग को एक और दिया था और दोस्तों अब एक और बड़ा अपडेट राजस्थान लोक सेवा आयोग लगातार आज के दिन के दूसरे बड़े अपडेट के साथ हाजिर हूँ इस वीडियो में। तो दोस्तों, Rajasthan public service commission RPSC की ओर से एसआई भर्ती की संशोधित विज्ञप्ति जारी कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, RPSC Si यानी कि दोस्तों ईडब्ल्यूएस को आयु सीमा और फीस में छूट के चलते जो छूट दी गई थी राज्य सरकार की तरफ से और उसके बाद कोरोना के मामले बढ़ गए थे तो कोई भी काम नहीं हो पा रहा था। तो अब दोस्तों जैसे कोरोना कम हुआ और आज आरपीएससी ने बड़ी खुशखबरी कर दी है और दोस्तों अब यहाँ पर संशोधित जो विज्ञप्ति है आरपीएससी की ओर से ईडब्ल्यूएस आयु सीमा में छूट की एक और बड़ा अपडेट है दोस्तों, वो बहुत ही बेहतरीन है। दोस्तों यहाँ पर देखिए ये आपका है, देखिए विज्ञापन सात छः जो 2020 का संशोधित जो विज्ञापन है वो यहाँ पर जारी कर दिया है आरपीएससी की ओर से। अब इस विज्ञापन में दोस्तों बहुत अच्छी बात है और आयु सीमा में भी सबको छूट दी गई है। देखिए यहाँ पर दोस्तों आठ सौ उनसठ पदों पर ये वैकेंसी थी, ठीक है, आठ सौ उनसठ टोटल जो पद थे इसमें। और अब दोस्तों पुनः इसके ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। और दोस्तों इसमें देखिए ईडब्ल्यूएस के जो पुरुष अभ्यर्थी हैं, ईडब्ल्यूएस जो मेल हैं उनको पाँच साल की छूट दी जा रही है और ईडब्ल्यूएस की जो फीमेल्स हैं, ठीक है, फीमेल को यहाँ पर दी जा रही है दस वर्ष की छूट। और दोस्तों उनके लिए जो आवेदन शुल्क है वो ढाई सौ रुपये ई डब्ल्यू एस के लिए होगा, यानी कि जो अभ्यर्थी ई डब्ल्यू एस के थे वो फॉर्म नहीं भर पाए थे वो भर सकते हैं। इसके अलावा भी फॉर्म अप्लाई किए जा सकते हैं, जिन्होंने आवेदन ही नहीं किया था वो सभी इसमें आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक और चीज़ दोस्तों ये है कि जो जनरल की जो एज था दोस्तों 18 से जो 25 का जो क्राइटेरिया था, ठीक है, अब उसको दो साल की छूट दी गई थी, पहले आपने फॉर्म भरा होगा तो अब उसको तीन साल की कर दिया गया है। बाकी कैटेगरियां तो अपनी जो छूट हैं, जो category wise S S C S T O B C को जो मिलता है वही लेंगे। तो ये तीन साल की जो छूट है सभी आवेदकों को यहाँ पे दी जा रही है। देखिए यहाँ पर दोस्तों राजस्थान पुलिस जो सेवा अधिनियम है उन्नीस सौ नवासी के तहत प्रावधक अपवादिक प्रकरण मानते हुए सभी आवेदकों को ऊपरी आयु सीमा में तीन वर्ष की छूट दे होगी। तो ये तीन साल का जो जो छूट है दोस्तों सभी को दिया जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और दोस्तों फॉर्म जो आपके हैं वो 9 तारीख से लेके 9 जून से लेके और 23 जून तक होंगे। नौ छः से तेईस छः तक अब आपके एसआई भर्ती के यहाँ पर आवेदन होंगे। एक और चीज़ यहाँ पर है, ऑनलाइन आवेदन पत्र में संशोधन संबंधी सूचना। तो आवेदकों को ऑनलाइन आवेदन सबमिट किए जाने के पश्चात एसएमएस द्वारा सूचना भेजी जाएगी, जिसमें किसी भी प्रकार की विसंगति होने पर अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन की अवधि के दौरान और आवेदन प्राप्ति की अंतिम तिथि की जो डेट है उसके 10 दिन तक, ठीक है, ये देखिए, ये पूरा जो चार नंबर का जो आप पैरा है इसको समझने की कोशिश करें। एक तो आप संशोधन कब कर सकते हैं, जब आवेदन की अंतिम डेट तक, या फिर आवेदन की अंतिम डेट निकल के उसके दस दिन तक, या फिर दोस्तों जो प्रथम चरण की परीक्षा समाप्त होने के पश्चात एक एक अवसर वहाँ पे दिया जाएगा आप लोगों को, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप इसमें संशोधन कर सकते हैं। अब इसमें एक और चीज़ कही गई है, जिन अभ्यर्थियों ने पूर्व में, यानी कि अगर पहले आप ऐसा ही भर्ती का फॉर्म आप भर चुके हैं फरवरी के महीने में, तो आपको आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है तथा उन्हें पूर्व में समय विज्ञापन में उल्लेखित पूरी शर्तों की पालना करने के आधार पर पात्र माना जाएगा। पूर्व में आवेदित अभ्यर्थी अपने आवेदन में ऑनलाइन संशोधन कर सकते हैं, यानी कि जिन्होंने पहले भर दिया था वो सिर्फ संशोधन करें, बाकी नया फॉर्म भरने की आपको जरूरत नहीं होगी। अब देखिए यहाँ पर दोस्तों एक और यहाँ पर दिया गया है, ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने पूर्व उक्त पद हेतु विज्ञापन संख्या आठ ओब्लिक दो हज़ार बीस इक्कीस दिनांक तीन दो दो हज़ार इक्कीस के तहत ऑनलाइन आवेदन किया था, परंतु वांछित शैक्षणिक योग्यता, आयु सीमा इत्यादि के आधार पर अपात्र थे, उन्हें editing as per corrigendum point number छः ऑप्शन में यस विकल्प का चयन कर संशोधन शुल्क का भुगतान करते हुए ऑनलाइन आवेदन में संशोधन करना आवश्यक है। ऐसे अभ्यर्थी उक्त शर्त के अनुसार ऑनलाइन आवेदन में संशोधन नहीं करते हैं तो उन्हें अपात्र माना जाएगा। तो ये समझने की जो चीज़ है दोस्तों इसमें ये है, अगर आपने पहले आवेदन कर दिया था और आपकी वांछित शैक्षणिक योग्यता, ठीक है, और आयु सीमा, यानी कि उस टाइम पे आपने उसको रनिंग दिखाया था, आयु सीमा आपकी कंप्लीट नहीं हो पा रही थी, आप ओवर एज थे, तो उसमें संशोधन आपको करना ही होगा। ये चीज़ कही गई है दोस्तों यहाँ पर। और ये जो दोस्तों जो आपका ये है जो Notification है, जो PDF है इसकी, ये आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूं। तो धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें यार, तैयारी अपनी करें। आठ सौ उनसठ बहुत अच्छी पोस्ट होती हैं, सभी वर्ग के अभ्यर्थी, सभी मेरे साथी भाई बहन सभी तैयारी करें, और जिनको फॉर्म भरना है वो फॉर्म अप्लाई करें, जिनको संशोधन करना है वो संशोधन करें, जिनका ना तो संशोधन करना हो ना फॉर्म भरना हो वो इस चीज़ पर ध्यान ना दे, कंसंट्रेट होकर अपनी तैयारी को करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।